वेलकम दोस्तों, CRIC FANTASY LEAGUE में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम टीम बनाएंगे MLS के मैच जो खेला जाएगा FC Dallas vs New England Revolution के बीच में। मैच स्टार्ट होगा सुबह साढ़े छः बजे टोयोटा स्टेडियम से। वीडियो बहुत ध्यान से सुनना क्योंकि दोस्तों यहाँ पे न्यू इंग्लैंड रिवोल्यूशन का जो लाइनअप है हो सकता है बहुत ज़्यादा डिफर हो, बट मैं इम्पोर्टेंट सभी प्लेयर के बारे में आपको बता दूंगा। प्लस FC Dallas के ऐसे प्लेयर के बारे में आपको बताऊंगा जो प्लेयर डिफेंसिव बहुत अच्छा कर सकते हैं। बात करें दोस्तों स्टैंडिंग की, तो आप यहां से देख सकते हो FC Dallas thirteen position पे है। नौ मैचेस खेला है, एक विन किया है, चार ड्रॉ किया है, चार लॉस किया है। नौ मैचें में सिर्फ दोस्तों एक मैच विन किए हैं। वहीं पे नौ में नौ स्कोर किए हैं, नौ में फोर्टीन गोल कंसीड किए हैं। न्यू रिवोल्यूशन की बात करें, फर्स्ट पोजीशन पे है, दस मैचेस खेले हैं, सेवन विन किए हैं, टू ड्रॉ किए हैं, सिर्फ एक लॉस किए हैं। वहीं पे दोस्तों सेवनटीन्थ गोल किए हैं और इलेवन गोल कंसीड किए हैं। अटैकिंग वाइज अगर देखा जाए तो न्यू रेवोल्यूशन बहुत ही आगे है। वहीं डिफेंसिव वाइज देखा जाए तो न्यू रेवोल्यूशन बहुत आगे है अगर हम कंपेयर करते हैं FC Dallas से। तो बात करते हैं दोस्तों मैच पॉइंट्स की, तो यहाँ पे आप देख सकते हो FC Dallas जो है, जो इंग्लैंड रिवोल्यूशन के लास्ट दस मैचेस खेला है दोस्तों, अनडिफीटेड रहा है। वहीं FC Dallas की बात करें जो होम में थ्री लास्ट MLS के मैचेस खेला है, वो कम से कम ये ड्रॉ करने में कामयाब रहे हैं। न्यू इंग्लैंड रिवोल्यूशन की बात करें दोस्तों तो पिछले पांच MLS के मुकाबले विन किए हैं। वहीं न्यू इंग्लैंड रिवोल्यूशन जो है अनडिफीटेड है पिछले दस मुकाबले जो खेला है दोस्तों उसमें से नौ में। वहीं FC Dallas की बात करें तो लास्ट जो दस मैचेस खेले हैं सिर्फ एक में विन किए हैं। क्लियर कट फेवरेट दोस्तों यहाँ से आपका आ, न्यू इंग्लैंड रिवोल्यूशन होना चाहिए। हाँ, FC Dallas के आप ट्राई कर सकते हो, जीएल में स्पेशली जा सकते हो क्योंकि FC Dallas होम में खेलेगा, वहीं न्यू इंग्लैंड रिवोल्यूशन अवे खेलने वाला है। बात करते हैं दोस्तों यहाँ से प्लेइंग इलेवन की, तो FC Dallas का प्लेइंग इलेवन कुछ इस तरीके को आपको दिख सकता है। यहाँ से दोस्तों मॉरेर इनका कीपर होगा, मार्टिनेस राइट बैक पे आपको दिखेंगे, ब्रिसन नेल्सन दो सेंटर बैक, होलिंग सेट की बात करें तो यह आपको डिफेंस लेफ्ट बैक पे दिखने वाले हैं। दोस्तों यहाँ से बात करेंगे स्पेशली मार्टिनेस की, ये स्पेनिश फुटबॉल प्लेयर है दोस्तों, अभी तक MLS में स्कोर नहीं किया है। वहीं ला लीगा ये ग्रानाडा से खेल चुका है, तो ला लीगा का प्लेयर है, तो इसके अंदर क्वालिटी तो होगी दोस्तों। तो ये प्लेयर कहीं ना कहीं जीएल का बहुत अच्छा पिक बन जाता है। आप इसके साथ as a vice captain specially जा सकते हो। ब्रिसान की बात करेंगे दोस्तों, ये बंदा आपको आ, गोल भी कर सकता है, हेडर में बहुत अच्छा है। प्लस दोस्तों इसका पासिंग एक्यूरेसी बहुत अच्छी है, यह आपको लगभग साठ पास एक मैच में करके दे देगा। उसके साथ साथ एक या दो टेकल्स भी कर देता है इंटरसेप्शन के साथ में। तो ब्रिसान एक डिसेंट पिक हो सकते हैं अगर आपको इनके डिफेंस से ट्राई करना है तो। नेल्सन की बात करेंगे दोस्तों तो नेल्सन ये अमेरिकी सॉकर प्लेयर है, आप इनको इग्नोर कर सकते हो। हॉलिंग सेट की बात करें दोस्तों तो ये बंदा इनके डिफेंस से सबसे ज़्यादा स्कोर या सबसे ज़्यादा पॉइंट देने वाला है दोस्तों। ये प्लेयर स्पेशली एक गोल और दो असिस्ट कर चुका है। उसके साथ साथ दोस्तों पर मैच ये तीन टेकल कर देता है, तो एक डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं हॉलिंग सेट मेरी टीम में आपको दिखने वाले हैं। यहाँ से दोस्तों इनके डिफेंस से जो इंपॉर्टेंट पिक हैं स्पेशली ब्रीसन, होलिंग सेट, आप इन दोनों में से किसी के साथ जा सकते हो। होलिंग सेट मस्ट पिक होने वाला है स्पेशली हेड टू हेड में। अकोस्टा की बात करेंगे दोस्तों, ये आपको राइट विंग पे देखेंगे, डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं, स्पेशली सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज बहुत हाई है बंदे का, डिफेंसिव नंबर बहुत अच्छा है दोस्तों, लगभग साठ पास ये भी आपको करके दे देंगे, प्लस उसके साथ साथ दो टेकल या दो इंटरसेप्शन कर सकते हैं दोस्तों पर मैच, इसका यूरेज है। आ, एक डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं अगर आपको लगता है कि न्यू कॉस्टल फेवरेट है तो आप यहाँ से अकोस्टा के साथ जा सकते हो। ची की बात करेंगे दोस्तों, ये लेफ्ट विंग पे खेलते हुए दिख जाएगा। ये दोस्तों डिफेंडर लिस्टेड है, लेकिन ये दोस्तों भर के आपको डिफेंसिव पॉइंट देने वाला है। अगर यहाँ पे दोस्तों मैक्सिमम स्कोर नहीं करता है न्यू कॉस्टल, सॉरी यहाँ पे दोस्तों New Revolution England, तो ची जो है ये प्लेयर जस्टिन ची आपको बहुत ज़्यादा पॉइंट देने वाला है। लगभग ये दोस्तों दो टेकल पर मैच कर देता है, पाँच इंटरसेप्शन कर देता है पर मैच, उसके साथ साथ चालीस पासेस कंप्लीट कर देता है ये पर मैच। तो ऐसे ही अगर देखा जाए दोस्तों तो इसका लगभग पच्चीस से तीस पॉइंट हो जाएगा। तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसके साथ साथ दोस्तों इसका थोड़ा सा स्कोरिंग थ्रेट भी रहने वाला है। यहाँ से फेरेरा की बात करेंगे दोस्तों, इसको जीएल में ज़रूर ट्राई करना दोस्तों। ये अभी तक MLS में कुछ खास किया नहीं है। हाँ, डिफेंसिव वर्क इसका ना के बराबर है, अगर स्कोर करता है तभी आपको पॉइंट देगा। बट दोस्तों यूएसएल के चौदह मैचेस खेला है, छः गोल और दो असिस्ट किया है, तो एक बहुत बड़े पिक यहाँ से फेरेरा निकल के आते हैं जीएल के, तो आप जीएल में इनको ज़रूर कप्तान वाइस कप्तान ट्राई कर सकते हो। यहाँ से बात करेंगे दोस्तों ओब्रियान की, इनका भी सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज लगभग 25 परसेंट अभी के लिए है, बट अगर ये बंदा स्कोर नहीं करता है तो आपको पॉइंट नहीं देगा। हाँ, MLS में दो गोल कर चुका है दोस्तों, तो एक डिफ़ॉल्ट पिक हो सकते हैं, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। कोलंबिया से खेलता है दोस्तों, बट मेरी हेड टू हेड टीम में मैं इनको इग्नोर करने वाला हूँ। जारा मस्ट पिक होने वाले हैं क्योंकि ये पेनाल्टी लेते हुए आपको दिख जाएंगे। उसके साथ साथ दोस्तों ये एक गोल भी कर चुके हैं। अर्जेंटीना से खेलता है दोस्तों, अभी तक MLS में इसका एक गोल और एक असिस्ट भी आया है। लीगा एमएक्स खेलता है दोस्तों, लीगा एमएक्स में ये 26 मैचेस खेला है, जहां पे दोस्तों 15 गोल एक असिस्ट किया है। प्लेयर बहुत ही तगड़ा है। अगर आपको इनकी टीम से एज अ वाइस कैप्टन किसी को ट्राई करना है दोस्तों तो जारा एक बेस्ट पिक निकल के आते हैं।
तो यहाँ से जो डिफेंसिव पॉइंट आपको भर भर के देने वाले हैं दोस्तों, स्पेशली यहाँ से एफसी डलास से, वो होने वाले हैं स्पेशली ब्रिसन डिफेंस से, अकोस्टा ये आपको देंगे। ची तो सबसे ज़्यादा इनके डिफेंस से अगर कोई डिफेंसिव पॉइंट देगा दोस्तों तो आपको ची देने वाला है। ची अकोस्टा के साथ आप जा सकते हो। वर्गास की बात करेंगे, ये बंदा स्कोर करेगा तभी आपको पॉइंट देगा। हाँ, टेकल इंटरसेप्शन कर दिया तो उसकी बात अलग है। ओब्रियान दोस्तों इनसे स्कोरिंग थ्रेट रहने वाला है। जारा दोस्तों मस्ट पिक ऑप्शन होने वाले हैं। अगर दोस्तों इनके टीम में स्टार्ट करते हैं स्पेशली यहाँ से क्यूगनॉन, क्यूगनॉन स्टार्ट करता है दोस्तों। इसके बारे में दोस्तों हम टीम प्रीव्यू पे बात करेंगे, वहाँ ज़्यादा बेटर तरीके से हम लोग समझ सकते हैं। तो दोस्तों ये एफसी डलास का लाइनअप है, जो चीज़ें बताए हैं आप एक बार और सुन लो। अगर आप New Revolution England favourite जा रहे हो तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है ये वीडियो। बात करेंगे दोस्तों New Revolution England का प्लेइंग इलेवन कुछ इस तरीके को आपको देखने को मिल सकता है। टर्नर इनका कीपर होगा। जोनेस की बात करें तो ये आपको दिखने वाले स्पेशली राइट बैक पे। बेल और फेरेल दो centre back by left back पे दिखने वाले हैं। दोस्तों जॉनिस की बात करें, इनके डिफेंस से अगर आपको किसी को कप्तान वाइस कप्तान ट्राई करना है तो जॉनिस एक बहुत अच्छे पिक हो सकते हैं, स्पेशली एक गोल और एक असिस्ट कर चुके हैं। बंदा दो इंटरसेप्शन पर मैच कर देता है दोस्तों, तो और उसके साथ साथ 47 पासेस कंप्लीट कर देता है। तो एक डिफ़ॉल्ट कप, वाइस कप्तान के पिक यहाँ से आप जॉनिस को ट्राई कर सकते हो। बेल की बात करेंगे, एक गोल कर चुके हैं। दोस्तों मैं यहाँ पे फेरेल के साथ जा रहा हूँ क्योंकि इसका डिफेंसिव नंबर बहुत इंप्रेसिव है, बट बेल से हेडर में स्कोरिंग थ्रेट रहने वाला है। अगर आपको सेफ जाना है तो यहाँ से फेरेल के प्लेस पे आप बेल के साथ जा सकते हो। बाय की बात करेंगे दोस्तों तो बाय ये बंदा एक गोल एक असिस्ट कर चुका है। यहाँ से दोस्तों इन दोनों को कप्तान वाइस कप्तान अपना जरूर ट्राई करना जीएल में, क्योंकि ये दोनों कभी भी स्कोर कर सकते हैं। बाय की बात करेंगे, ये बंदा लगभग तीन टेकल पर मैच कर देता है दोस्तों, उसके साथ साथ स्कोरिंग थ्रेट भी रहने वाला है। यहाँ से बात करेंगे दोस्तों ट्राउटेशन की, ये प्लेयर स्पेशली खेलता है आइसलैंडिक, आइसलैंडिक से। नौ मैचेस खेला है MLS में, दो असिस्ट कर चुका है अभी तक दोस्तों। ये बंदा वर्ल्ड कप क्वालिफायर भी खेला है, तो एक डिफ़ॉल्ट पिक हो सकते हैं स्पेशली जीएल के। अगर आपको ट्राई करना है जीएल में ट्राई कर सकते हो। मेरी हेड टू हेड टीम में आपको दिखने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों ये एज अ राइट विंगर खेलेंगे, कभी भी स्कोर असिस्ट कर सकते हैं। बात करेंगे यहाँ से पॉल्स्टर की। पॉल्स्टर दोस्तों ये बंदा अमेरिकी सॉकर प्लेयर है। अभी तक 10 MLS के मैचेस खेला है जिसमें विथआउट गोल या विथआउट असिस्ट रहा है इसका ये परफॉर्मेंस। बात करेंगे दोस्तों इस बंदे की, तो पॉल्स्टर लगभग तीन टेकल पर मैच कर देता है, 41 पासेस कंप्लीट कर देता है। तो ये एक डिफेंसिव प्लेयर बन सकता है, स्पेशली डिफेंस के अच्छे खासे पॉइंट दे सकता है। मैकनारमा की बात करें दोस्तों, मैकनमारा ये दोस्तों एक गोल कर चुका है, अमेरिकी सॉकर प्लेयर है।
MLS 2019 में दोस्तों ये बंदा तैंतीस मैचेस खेला था, जिसमें सिर्फ दो गोल और तीन असिस्ट किया था। ऐसे प्लेयर को मैं बिल्कुल भी नहीं लेने लेके जाने वाला हूं दोस्तों, जिसका डिफेंसिव नंबर भी बहुत ही बकवास हो, उसके साथ साथ गोल स्कोरिंग थ्रेट भी कभी कभार का हो। यहाँ से दोस्तों जो सबसे इंपॉर्टेंट पिक होने वाले स्पेशली गिल, आप इनको एज ए कैप्टन भी कर सकते हो। दोस्तों MLS में ये बंदा धमाल मचाया है, एक गोल किया है अभी तक और सात असिस्ट कर चुका है दोस्तों। बहुत अच्छे पिक बन जाते हैं, स्पेशली आप इनके साथ एज अ कैप्टन भी जा सकते हो। इसका डिफेंसिव नंबर भी बहुत इंप्रेसिव रहने वाला है। बाहू की बात करेंगे, मस्ट पिक ऑप्शन होने वाले हैं इस टीम के लीडिंग गोल स्कोरर हैं, चार गोल एक असिस्ट कर चुके हैं दोस्तों। वहीं अर्जेंटीना फुटबॉल प्लेयर है ये। आ, बात करेंगे दोस्तों इस प्लेयर की, जो पिछला सीजन इसका गया था, तेईस मैचेस खेला था, आठ गोल और दो असिस्ट किया था। और इस सीजन दोस्तों अभी तक आठ मैचेस खेला है, चार गोल एक असिस्ट कर दिया है। ये सीजन इसका काफ़ी अच्छा जा रहा है। बात करेंगे यहाँ से बनबरी की दोस्तों। बनबरी आप इनको जीएल में ज़रूर कप्तान वाइस कप्तान ट्राई करना। ये बंदा अमेरिकी सॉकर प्लेयर है, उसके साथ साथ MLS में एक गोल भी कर चुका है, तो एक डिफ़ॉल्ट पिक कप्तान के हो सकते हैं स्पेशली जीएल में। तो यहाँ से जो मस्ट पिक ऑप्शन होते हैं स्पेशली बाउ गिल, यहाँ से ट्रॉटैसम और यहाँ से दोस्तों इनके तीन डिफेंडर, यहाँ से जोनस के साथ मैं जा रहा हूँ, बट आप चाहो तो चारों के साथ जा सकते हो। चारों का कॉल भी बहुत अच्छा हो सकता है, स्पेशली बाउ गिल, ट्रॉटेसम और यहाँ से जोनस बेल, फेरल बाई। अब बात करते हैं दोस्तों Dream11 Team preview की। उससे पहले आपको बता दें कि ये मैच दोस्तों स्पेशली मुझे ऐसा लगता है न्यू इंग्लैंड रिवोल्यूशन विन करेगा। स्कोर prediction मेरा जो होगा एक टू वन का होगा। ये स्कोर बढ़ भी सकता है क्योंकि दोस्तों न्यू इंग्लैंड रिवोल्यूशन के पास अटैकर काफ़ी अच्छे हैं। हाँ, डलास होम में खेल रहा है इसलिए मैं दो वन का स्कोर प्रिडिक्ट किया हूँ। अगर डलास अवे खेलता तो ये स्कोर दोस्तों हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता था। तो बात करते हैं दोस्तों Dream11 Team preview की। तो दोस्तों फ़िलहाल के लिए ये मेरी टीम है। मेरे प्लेइंग इलेवन में यहाँ पे बुचा नाइन नहीं थे, बट मैं इनको ऐड किया हूँ। अगर ये नहीं स्टार्ट करते हैं तो आप इनके प्लेस पे एक और डिफेंडर को ट्राई कर सकते हो, बेल के साथ भी जा सकते हो, ये सारी चीज़ें कर सकते हो। अगर यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे अगर स्टार्ट करता है स्पेशली मिड से, यहाँ पे स्टार्ट करता है दोस्तों, यहाँ पे स्टार्ट करता है क्यूगनॉन, ये प्लेयर स्टार्ट करता है दोस्तों, तो इस पे नज़र रखना। ये प्लेयर आपको डिफेंसिव नंबर भर भर के देने वाला है। इस टीम का सबसे ज़्यादा अगर कोई डिफेंसिव प्लेयर है तो वो क्यूगनॉन होने वाले हैं, तो इनके बारे में ध्यान रखना। और बात करते हैं डिफेंस से दोस्तों, डिफेंस से यहाँ से जो सबसे ज़्यादा पॉइंट दे सकता है स्पेशली डलास से, वो होगा जे ची। ये आपको भर भर के पॉइंट देगा डिफेंसिव अगर आप रिवोल्यूशन फेवरेट जा रहे हो तो यहाँ से चीको ट्राई कर सकते हो। बट दोस्तों मैं डर रहा हूँ कि कहीं पे अगर इंग्लैंड का ठीक ठाक स्कोर हो जाता है, तीन स्कोर हो जाता है, तब ये माइनस में भी लेके जा सकते हैं। इसी रीजन से दोस्तों मैं यहाँ पे जेची को ड्रॉप किया हूँ, बट आप जीएल में ज़रूर ट्राई करना, इससे गोल स्कोरिंग थ्रेट भी रहने वाला है। तो दोस्तों फाइनली ये मेरी टीम है जिसके साथ मैं खेलने वाला हूँ। और जो चीज़ें बताया हूँ दोस्तों, क्यूगनॉन अगर स्टार्ट करता है तो आप उसको ट्राई कर सकते हो। ब्रिसन को मैं अभी के लिए रखा हूँ, बट क्यूगनॉन स्टार्ट करेगा इन प्लेस ऑफ ब्रिसन, मैं क्यूगनॉन के साथ हो सकता है चला जाऊँ, ये सारी चीज़ें मैं कर सकता हूँ। तो दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग ये रहा prediction. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। एक बात ज़रूर कहेंगे दोस्तों, वीडियो ना पसंद आए आप लाइक कर सकते हो, comment कर सकते हो कि बहुत बकवास है, कुछ भी है, लेकिन दोस्तों किसी को गाली नहीं दे सकते हो, ये आपका अधिकार नहीं है। तो ऐसे संस्कार मत दिखाओ कि जिससे आपका संस्कार पता चल जाए। तो बस इतना ही कहना चाहता हूँ दोस्तों। अगर ना पसंद आए तो comment करो कि बहुत बकवास है, कुछ भी है, लेकिन मेहनत बहुत होती है दोस्तों, पूरी कोशिश होती है कि वीडियो बहुत अच्छा जाए, बट कोई तैयारी नहीं दोस्तों, ना तो हम इस प्लेटफॉर्म पे बहुत दिन से लगे हैं। तो दोस्तों गाली किसी को नहीं देना चाहिए, कोई भी हो दोस्तों, अगर हम उसको गाली देंगे तो ये हमारा संस्कार दिखेगा। तो बस इतना ही कहना चाहता था दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and best of luck. Thank you दोस्तों।